Welcome to Conceptual Study Platform. आज है तेरह जून और आज के दिन जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन बन सकते थे उन सबको इस वीडियो में डिस्कस किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ इस चैनल के ज़रिए आप SSC, state PSC, West Bengal police, railway, defence, bank and others जो एग्जाम्स है उसके वेरियस कोर्स इस चैनल के ज़रिए अवेलेबल है। तो आप अगर आप ये कोर्सेज ख़रीदना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है 7980389095 पर। और इस चैनल के ज़रिए भी आप तैयारी कर सकते हैं हमारे वीडियो देखकर। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आने वाले जितने भी नए वीडियो होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा। तो आइए चलिए चलते हैं वीडियो में आगे। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा राज कौशल पोर्टल और ऑनलाइन श्रमिक रोजगार विनिमय की शुरुआत की गई है? ऑप्शन है राजस्थान, वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान। दोस्तों बंगाली बंगाली लैंग्वेज के लिए यहाँ पर बंगला में दिया गया है। आप जो भी बंगाली स्टूडेंट होंगे, कैंडिडेट होंगे, वो बंगला वाला आप देख सकते हैं यहाँ पर, देखिए। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है राजस्थान। ये क्या है? तो जितने भी दक्ष श्रमिक गण हैं उनको ये नहीं पता होता कि हमें एक्चुअली में सही काम कहाँ पर मिलेगा, कहाँ पर नहीं मिलेगा। तो ये पोर्टल है, यहाँ पर जितने भी दक्ष श्रमिक हो अपना रजिस्ट्रेशन कराने के बाद जहाँ भी ज़रूरत होगा उनको वहाँ पर बुला लिया जाएगा। इसी तरह का एक ऑनलाइन पोर्टल है। अच्छा, इसमें राजस्थान का नाम आया है तो राजस्थान के बारे में हम जान लेते हैं। आप चाहे तो उनको स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। इसके ज़रिए आपका जो मिसलेनियस है वो मजबूत हो जाएगा। तो राजस्थान का जो राजधानी है वो है जयपुर। जयपुर को पिंक सिटी के भी नाम से जाना जाता है। अच्छा, एरिया के हिसाब से राजस्थान का स्थान पहला है, फर्स्ट, पॉपुलेशन के हिसाब से सेवेंथ, और यहाँ का चीफ मिनिस्टर जो है अशोक गहलोत है, जो कि कांग्रेस से संबंधित है। गवर्नर है कलराज मिश्रा। अच्छा, लोकसभा में यहाँ इसकी सीटों की संख्या है 25, राज्यसभा में 10, विधानसभा में 200। अच्छा, मेजर प्लेसेस हैं जो देखने लायक प्लेसेस है वो है पिछोला लेक, फतेह सागर लेक, सहेलियों की बारी, मेहरगढ़ फोर्ट, से, Sam sand dunes, Jain temple of Dilwara, Ranakpur Jain temple, Birla temple, Nahargarh fort, Anasagar lake, Junagadh fort, Kumbhalgarh fort, Jantar Mantar. अच्छा, नेशनल पार्क है Keoladeo national park, Ranthambore national park, Sariska tiger reserve. और जो यहाँ का जो लोक नृत्य है डांस वो है झूमर, घापाल, पनिहारी।
गनगौर। और स्टेट जो ट्री है, जो एम्बलम है, वो है खेजरी। स्टेट एनिमल है चिंकारा बाई केमल और स्टेट फ्लावर है रोहिड़ा और स्टेट बर्ड है गोडावन। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने असम ग्रामीण विकास बैंक को कितने करोड़ रुपए की विशेष चल निधि सुविधा देने की घोषणा की है? ऑप्शन है 370 करोड़, बी 570 करोड़, नंबर सी 270 करोड़ और नंबर डी 170 करोड़। तो इस क्वेश्चन का जो है सही जवाब है वो है 270 करोड़। इस क्वेश्चन में नाबार्ड के बारे में जान लेते हैं। नाबार्ड का जो फुल फॉर्म है वो है National Bank for Agriculture and Rural Development, इसका फुल फॉर्म है और इसकी स्थापना 12 जुलाई 1982 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और चेयरमैन है गोविंदा राजुलू चिंताला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, केंद्र सरकार ने अगरबत्ती निर्माताओं द्वारा आयात किए जाने वाले बांस पर सीमा शुल्क 10 से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया है? ऑप्शन दिया हुआ है 20 परसेंट, तीस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट और पच्चीस परसेंट। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 25। केंद्र सरकार ने जो अगरबत्ती जो फैक्ट्री जहां अगरबत्ती बनाया जाता है, जो उसके द्वारा जो बांस जो बाहर से आयात किया जाता है उसमें सीमा शुल्क को 10 से बढ़ाकर 25 परसेंट तक कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, Coal India Limited की सहायक कंपनी वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड ने हाल ही में महाराष्ट्र और किस राज्य में तीन नई कोयला खदानों की शुरुआत की है? ऑप्शन है असम, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका। इस क्वेश्चन का सही आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B Madhya Pradesh. Madhya Pradesh कोयला इन कोल इंडिया लिमिटेड की सहायक कंपनी वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड ने महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश राज्य में तीन नई कोयला खदानों की शुरुआत की है। इसमें से कोलफील्ड के बारे में जान लेते हैं। Coal India Limited C I L, इसका शॉर्ट फॉर्म है सी I L और फुल फॉर्म है कोल इंडिया लिमिटेड। इसकी स्थापना 1975 में हुई थी और हेडक्वार्टर है कोलकाता में। चेयरमैन और एमडी है प्रमोद अग्रवाल, जो कि एक आईएएस ऑफिसर है। Next question, question number five, Chhattisgarh सरकार ने राज्य में पुलिस कर्मियों के मानसिक तनाव और डिप्रेशन को कम करने के लिए किस नाम से एक अभियान की शुरुआत की है?
ऑप्शन है स्पंदन, स्फुरन, संवेग, नन ऑफ this. इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, स्पंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख प्रदेश के संयुक्त हाई कोर्ट के जज के रूप में किसे नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो है Pradeep Nandrajog, Govind Mathur, Javed Iqbal Bani, none of this. दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number C, Javed Iqbal Bani. राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख प्रदेश के संयुक्त हाईकोर्ट के जज के रूप में जावेद इकबाल बानी को नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफओ ने लॉकडाउन के दौरान पिछले दो महीने में कितने करोड़ रुपए का भुगतान किया है? ऑप्शन दिया हुआ है ग्यारह हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़, बारह हज़ार, ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़, नन ऑफ this. दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, ग्यारह हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ रुपए। कर्मचारी भविष्य निधि यानी ईएफओ ने लॉकडाउन के दौरान पिछले दो महीने में ग्यारह हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ रुपए का भुगतान किया है। ईपीएफओ के बारे में जान लेते हैं। ईपीएफओ का फुल फॉर्म है एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और सीईओ है श्री सुनील भारथवाल, जो कि आईएएस ऑफिसर है और इस्टेब्लिश होता है ये चार मार्च उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किस पहले अरब देश ने अपना मंगल मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है? ऑप्शन है यूएई, यूएसए, पाकिस्तान, जापान। तो दोस्तों, इन सारे ऑप्शन में एक ही यूए मतलब अरबिक देश है, वह है यूएई। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है वह है यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट। तो इसके बारे में जानते हैं। यूनाइटेड अरब एमिरेट, इसका फुल फॉर्म है, कैपिटल है अबू धाबी, प्रेसिडेंट है खलीफा बिन जायद अल नहयान और प्राइम मिनिस्टर है मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम और यहाँ का करेंसी है दिरहम। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए जो भी नए विजिटर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान सीएसआईआर की पालमपुर स्थित अनुसंधान इकाई आईएचबीटी ने हींग और केसर की खेती के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? ऑप्शन दिया हुआ है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान और हरियाणा।
तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A Himachal Pradesh. अच्छा, सी एस I R के बारे में जान लेते हैं। सी I S R की फुल फॉर्म है council of scientific and industrial research और फाउंडर थे अर्कोट रामास्वामी मुदलियार और शांति स्वरूप भटनागर। अच्छा, इसकी स्थापना 26 सितंबर 1942 को हुई थी और इनके डायरेक्टर जनरल है शेखर सी मांडे और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, विश्व बैंक ने पश्चिम बंगाल सरकार को राज्य में कोविड स्थिति और विकासात्मक कार्यों से निपटने के लिए कितने करोड़ रुपए का ऋण दिया है? ऑप्शन है 2000 करोड़, नंबर बी 2050 करोड़, नंबर सी 1900 करोड़, नंबर डी 1950 करोड़। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 1950 करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, हाल ही में किस देश ने कोरोना संक्रमित लोगों के इलाज के लिए प्लाज्मा की ऑनलाइन उपलब्धता शुरू की है? ऑप्शन है number A Bangladesh, number B Nepal, number C Thailand और नंबर डी म्यांमार। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A Bangladesh. Bangladesh की राजधानी कहाँ है? तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। और बांग्लादेश की करेंसी क्या है? तो बांग्लादेश की करेंसी है टका। और बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? तो बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर का नाम है शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मर्सर के 2020 कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है? ऑप्शन है number A New Delhi, Pune, Bangalore, Mumbai. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी मुंबई। मर्सर के 2020 कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों के लिए रोजगार खोल खोजने हेतु रोजगार सेतु पोर्टल लॉन्च किया लॉन्च किया है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और ओडिशा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह है option number A Madhya Pradesh. Madhya Pradesh सरकार ने प्रवासी श्रमिकों के लिए रोजगार खोजने हेतु रोजगार सेतु पोर्टल लॉन्च किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen, rating agency Fitch के मुताबिक वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी ग्रोथ कितने रहने का अनुमान लगाया है? ऑप्शन है number A 6.5, number B 7 percent, number C 9 percent और नंबर डी 9.5 परसेंट। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number D 9.5 percent. Next question है क्वेश्चन नंबर 15, गुजरात के गिर में जंगलों में पाए जाने वाले एशियाई शेरों की संख्या 2015 के मुकाबले बढ़कर कितना हो गया है? ऑप्शन है नंबर ए 600, 700, नंबर बी 674 और नंबर डी 774। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो है सही जवाब है option number option number C 674। Gujarat के गिर के जंगल में पाए जाने वाले एशियाई शेरों की संख्या 2015 के मुकाबले बढ़कर 674 हो गया है, 674। तो ये था दोस्तों आज के जितने भी बनने वाले CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन थे उन सबको यहाँ डिस्कस किया गया है। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।